दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JSSC means Jharkhand staff selection commission की ओर से सीजीएल टेक्निकल भर्ती 2023-24 के लिए जो है ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, आप अगर रजिस्ट्रेशन किए हैं और रजिस्ट्रेशन करके दो दिन आपका हो चुका है या फिर दो दिन से भी ज़्यादा हो चुका है, तो आप अपना जो है एप्लीकेशन का फ़ी को किस प्रकार पे करेंगे ऑनलाइन माध्यम से स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को जो है बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले आपको तो इस वाली वेबसाइट पे आ जाना होगा, जिसका लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा, J S S C dot N I C dot in. जैसे आप इस पे आएंगे ना दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप ये जो तीन नंबर का ऑप्शन अभी दिख रहा है, हो सकता है बाद में और नीचे चल जाए, तो आपको ये जो लिंक है इसको ही याद रखना होगा, J T G L C C E दो हज़ार तेईस। इसके बाद राइट साइड में अप्लाई नाउ का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए आप यहीं से पेमेंट करेंगे, मीन्स आप यहाँ से तो रजिस्ट्रेशन किए होंगे, बट दोस्तों आप ये जो बीच में जो ऑप्शन दिख रहा होगा लॉगिन का, लॉगिन पे क्लिक करेंगे और इसमें अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड फिलअप करके साइन अप पे क्लिक करेंगे। और एक चीज़ दोस्तों, अगर आपको अपना यूज़र नेम और मीन्स आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं पता है तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पे फिलअप करना होगा और सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग देखेंगे नीचे तरफ आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड दिख जाएगा। तो अगर आप नहीं जानते हैं तो ही करेंगे और अदरवाइज़ लॉगिन पे क्लिक करेंगे, इसमें अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड फिलअप करके साइन अप पे क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप लोग लॉगिन कर जाते हैं ना, आप लोगों का ये जो ऑप्शन है ये दिख जाएगा। आप जो भी डिटेल्स भरे होंगे वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। अभी नीचे आएंगे, डिक्लेरेशन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद प्रोसीड मीन्स और नीचे आ जाएंगे, इसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। और अगर आप कुछ गलती कर दिए होंगे तो मॉडिफाई पे क्लिक कर सकते हैं, प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको ये जो ऑप्शन है इसको भी ओके करना होगा। इसके बाद आपको अपना ऑर्डर नंबर दिख जाएगा, आपको अपना एक्चुअल फ़ी दिख जाएगा। अभी आप पे नाउ पे ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों आप लोगों को कुछ इस प्रकार का जो है आ जाएंगे। अभी इसमें दोस्तों आप लोगों को यहीं से पेमेंट करने होंगे। देखिए आप लोगों का टाइम भी दिया गया है, आप चौदह पंद्रह मिनट से पहले ही कर लीजिएगा। देखिए ये जो बिलिंग इन्फॉर्मेशन है ना दोस्तों, यही इस बार चेंज किया गया है। अभी दोस्तों आपको ये जो पूरा डब्बा दिख रहा होगा इसको आपको फिलअप करना होगा। सबसे पहले आपको अपना नाम भरना होगा, इसके बाद एड्रेस भरना होगा। और ये जो पिन कोड है ना दोस्तों, जैसे आप पिन कोड यहाँ पर डाल देंगे ना, ये ऑटोमेटिक जो है ये सब भर जाएगा। जैसे ये सब भर गया, ये सब भर गया और ये भी भर जाएगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, सिर्फ मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे और यहाँ पे ईमेल फिलअप करेंगे। इसके बाद नीचे आ जाएंगे।
इसके बाद दोस्तों आपको बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन दिखेंगे, जैसे सबसे पहला ऑप्शन है credit card, debit card, net banking, wallet, UPI. तो ये जितने भी ऑप्शन है, आपके पास अगर एटीएम कार्ड है तो आप credit card sorry debit card से आप पेमेंट कर सकते हैं। इसमें आपका जो एटीएम नंबर है उसको आप यहाँ पे फिलअप करेंगे और आप एक्सपायरी डेट, सीवीवी आपका एटीएम कार्ड में लिखा रहेगा, उसको फिलअप करके मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। और जैसे ही आप लोग मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे ना, आपका जो बैंक के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर रहेगा उसमें एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी को फिलअप करेंगे तो आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। उसी प्रकार नेट बैंकिंग है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपका नेट बैंकिंग है तो आप इस वाले ऑप्शन पे किसी भी ऑप्शन को चूज़ करके आगे बढ़ सकते हैं। बट दोस्तों मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा यूपीआई। जी हाँ दोस्तों, ये जो यूपीआई का ऑप्शन है ना, ये दोस्तों बेस्ट है, ठीक ना। इसी से आप लोग पेमेंट करेंगे और इसी से ही मैं आप लोगों को जो है पेमेंट करके दिखाने वाला हूँ। तो देखिए मैं यूपीआई यहाँ पे चूज़ किया हूँ। इसके बाद आपको पे विथ यूपीआई आईडी, जी हाँ दोस्तों, ये यूपीआई आईडी क्या होता है, आपका गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, जो भी आप लोग यूपीआई एप्लीकेशन चलाते होंगे ना, तो उसमें दोस्तों जैसे ही ओपन करेंगे ना तो उसमें आप लोगों को एक यूपीआई आईडी यहाँ पे दिखेगा, तो उस यूपीआई आईडी को यहाँ पे फिलअप करेंगे। देखिए दोस्तों यूपीआई आईडी डालेंगे ना, इसके बाद आप लोगों को वेरीफाई यू वी पी ए, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपका आ जाएगा वेरीफाइड वैलिड वी पी ए। इसके बाद मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार का जो है ऑप्शन दिखेगा। तो आपका जो भी पेटीएम मीन्स मैं यहाँ पे पेटीएम का यूपीआई आईडी दिया हूँ, तो मेरे जो पेटीएम है ना दोस्तों, उसमें एक नोटिफिकेशन आएगा, उस वहाँ से मैं जो है पेमेंट को कंप्लीट करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, आप लोगों को लाइव दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, मेरा जो पेमेंट है ना वो सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पे बताया जा रहा है thank you for successful transaction. और यहाँ पे बताया जा रहा है अगर आपका पेमेंट सक्सेसफुल नहीं हुआ है तो आप फिर से लॉगिन करके देख लीजिए। तो मैं देख मैं अभी देख लेता हूँ आगे का क्या प्रोसेस है। photo signature अभी मेरा अपलोड हो रहा है या फिर उसके लिए भी मुझे जो है चौबीस घंटे तक वेट करना होगा। तो मैं ये जो प्रोसीड वाला जो ऑप्शन है ना, इस पर ही मैं क्लिक करके आगे बढ़ूँगा। तो प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को फिर से दोस्तों लॉगिन का ऑप्शन दिया जाएगा। तो साइन इन पे अपना यूज़र नेम मीन्स अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड फिलअप करके साइन अप पे क्लिक करेंगे, मीन्स साइन इन पे क्लिक करेंगे। देखिए दोस्तों, हम लोग का जो फ़ोटो और सिग्नेचर का भी ऑप्शन दे दिया गया है। आप समझ रहे हैं दोस्तों, मतलब पेमेंट भी हो गया और अभी आप लोगों का फ़ोटो और सिग्नेचर भी अपलोड अभी तुरंत ही हो जाएगा। तो चलिए मैं फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करके वो भी आप लोगों को दिखा देता हूँ।
देखिए दोस्तों, आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देना होगा कि आपका जो फ़ोटो होना चाहिए वो रिसेंट पासपोर्ट साइज होना चाहिए और कलरफुल होना चाहिए, समझ रहे हैं। और इसका दोस्तों आप देख सकते हैं जेपीजी में होना चाहिए और इसमें आप लोगों का 100 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों ये तो बहुत इजी बात है कि 100 के बी के अंदर ही फ़ोटो मांगा है। तो फिर भी मैं दोस्तों आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोग क्या करेंगे। जेपीजी अंडर 100 के बी आप लोग गूगल पे लिखेंगे और इस वाली वेबसाइट पे आएंगे। आने के बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, मीन्स ये वाला वेबसाइट पे नहीं दोस्तों, इलेवन जोन ये जो वेबसाइट आप देख पा रहे होंगे इस पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, फ़ोटो सिलेक्ट करेंगे जिसको आप अपलोड करना चाहते हैं, ठीक है। इसमें आप लोग क्या करेंगे, ये देखिए दोस्तों आप लोगों को ये जो है ओरिजिनल साइज़ है और ये दोस्तों न्यू साइज़ है, समझ रहे हैं। तो इसको मैं थोड़ा बढ़ाऊंगा और यहाँ पर कंप्रेस पे क्लिक करूँगा, तो जितना मैं बढ़ाऊँगा मेरा साइज़ उतना कमते जाएगा। आप देख सकते हैं मुझे 100 के बी के अंदर बनाना है तो मैं इसे पूरा बढ़ाते रहूँगा। देखिए मेरा जो है पैंतीस के बी हो गया है, ठीक है, मैं यहीं तक रखूँगा। इसके बाद डाउनलोड करेंगे, इसके बाद मैं यहाँ पे जाऊँगा, उस फोटो को मैं ले लूँगा। देख सकते हैं दोस्तों मैं लाइव आप लोगों को दिखा चुका हूँ कि कैसे फ़ोटो को अपलोड करेंगे। उसी प्रकार सिग्नेचर को दोस्तों आप लोग इसी, इसी वेबसाइट पे आएंगे और इसमें आप लोग इजीली कर पाएंगे, समझ रहे हैं ना। इसमें आप लोग लिख दीजिए अस्सी के बी। अस्सी के बी लिखने के बाद दोस्तों आप लोग कंप्रेस पे क्लिक करेंगे, मीन्स ये जो इलेवन जोन का वेबसाइट है आप लोग इस पे आएंगे। इसके बाद आप लोग सिग्नेचर को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। सिग्नेचर सिलेक्ट करने के बाद आप जो है इसमें अपलोड करेंगे, समझ रहे हैं। तो मैं अपलोड करके आप लोगों को डायरेक्ट दिखा देता हूँ। जैसे दोस्तों आप लोग फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर देते हैं, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको प्रिंट का एक ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप इसको प्रिंट करके रख लीजिएगा, प्रिंट का ऑप्शन है, प्रिंट करके रख लीजिएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप लोग जाने कि सीजीएल टेक्निकल भर्ती 2023-24 के लिए जो है आप लोग किस प्रकार पेमेंट करेंगे, पेमेंट करने के बाद किस प्रकार photo signature को अपलोड करेंगे, एवरीथिंग इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश किया हूँ। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।